हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के भाग तीन। भाग तीन में क्या दिया गया है? भाग तीन में दिए गए हैं मूल अधिकार। मूल अधिकार मीन्स हमारे भारत के नागरिकों को कौन-कौन से अधिकार प्राप्त हैं या कौन-कौन से मूल अधिकार प्राप्त हैं, ये इस भाग तीन में दिया गया है। अब हमारे मतलब हमें कुल मिला के भारत के नागरिकों को किन किन अधिकारों को प्राप्त किया गया है इस संविधान के द्वारा, यानी कि भारतीय नागरिक को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं, इस संबंध में हम बात कर रहे हैं। भारतीय संविधान में भारतीय नागरिक को टोटल सात मूल अधिकार प्राप्त थे, लेकिन इसमें से एक अधिकार कम कर दिया गया है। वो अधिकार कौन सा कम किया गया है? वो अधिकार कम किया गया है संपत्ति का अधिकार। अब हमारे पास यानी कि हम हमें टोटल छः मूल अधिकार प्राप्त हैं। कौन-कौन से मूल अधिकार हैं वो छः? देखो, पहला है समानता का अधिकार, दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा है संवैधानिक स्वतंत्रता का अधिकार और छठा है संस्कृति और शिक्षा का अधिकार। इस प्रकार से हमने देखा कि टोटल छह अधिकार प्राप्त हैं हमको, मूल अधिकार जिसको हम बोलते हैं। आज हम जिस विषय पे चर्चा करना चाहते हैं वो विषय है हमारा समानता का अधिकार। समानता के अधिकार में किन-किन विषयों को लिया गया है, हम इस संबंध में आज हम बात करेंगे। समानता के अधिकार कौन-कौन से अनुच्छेद से कौन-कौन से अनुच्छेद तक हैं, हम इस विषय में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं समानता के अधिकार में, लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं कि जो मूल अधिकार की डेफिनेशन जो दी गई है वह अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक, वहाँ मात्र 12 और 13 में इससे संबंधित बता गया, बताया गया है। इसके बाद समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 में चालू हो जाता है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे अनुच्छेद 12। अनुच्छेद 12 क्या कहता है? अनुच्छेद 12 कहता है, अनुच्छेद 12 में राज्य को परिभाषित किया गया है कि राज्य क्या होता है। राज्य का मीन्स होता है भारत सरकार या राज्य सरकार या विधानमंडल या विधानसभा, इस तरह से, और राज्यसभा मतलब। और इसके अलावा में और क्या है, इसके अलावा में स्थानीय निकाय, नगर पालिका, नगर पंचायत, इस तरह से, यानी कि कुल मिला के केंद्र सरकार, राज्य सरकार या इसके अधीनस्थ रहने वाले जितने भी संस्थान हैं, जितने भी निकाय हैं, उन सभी को राज्य के रूप में यहाँ पर परिभाषित किया गया है। मतलब जहाँ पर भी राज्य शब्द का यहाँ पर भी राज्य शब्द आ रहा है, उसका मीन्स ये है कि वहाँ पर भारत सरकार या राज्य सरकार या स्थानीय निकाय से उसका अर्थ लगाया जाएगा। अब यहाँ पर अनुच्छेद तेरह की भी हम बात कर लेते हैं। इसके बाद चौदह से समानता के अधिकार की हम बात करेंगे तो अनुच्छेद तेरह, अनुच्छेद तेरह क्या कहता है? अनुच्छेद तेरह में ये बताया गया है कि भारत सरकार के द्वारा यानी राज्य के द्वारा किसी भी प्रकार से इस प्रकार का कोई कानून नहीं बनाया जाएगा जो कि मूल अधिकारों को कम करता हो, इस तरह से, और ना ही मूल अधिकारों को कम करने वाले किसी कानून को, को क्रियान्वित करने के लिए सरकार को कहा जाएगा। इस तरह से यहाँ पर राज्य सरकार और हमने देखा कि अनुच्छेद तेरह में इसको न्यून नहीं किया जाएगा, इस संबंध में जानकारी दी गई है। अब हम बात करते हैं अगला पॉइंट जो हमारा मुख्य पॉइंट है, जो हम बोल रहे हैं समानता का अधिकार। समानता का अधिकार कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? समानता का अधिकार स्टार्ट होता है अनुच्छेद चौदह से। अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह और अनुच्छेद अठारह, इतने पॉइंट हमारे समानता के अधिकार में दिए गए हैं। तो समानता के अधिकार में सबसे पहले हमें कौन सी समानता दी गई है, इस संबंध में हम बात कर रहे हैं। सबसे पहली दी है विधि के समक्ष समानता। अब ये विधि के समक्ष समानता क्या है? विधि के समक्ष समानता का मतलब है कि कानून के समक्ष समानता। कानून के समक्ष समानता मतलब कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक है उसे, उसके लिए कानून बराबर होगा, यानी कि अमीर और गरीब के लिए कोई अलग-अलग कानून नहीं होगा, या जाति विशेष के लिए, मूल वंश के लिए या किसी भी अन्य चीज़ के लिए अलग कानून नहीं होगा। इस तरह से यानी कि जि, जिस प्रकार की सजा, जिस प्रकार की सजा एक व्यक्ति को दी जा रही है वैसी ही सजा दूसरे व्यक्ति को भी दी जाएगी। यानी कि कानून के रूप में किसी भी प्रकार से कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, इसमें समानता रखी जाएगी। इस प्रकार से विधि के समक्ष समानता का अधिकार यहाँ पर भारतीय संविधान में हमको दिया गया है। हम दूसरी बात कर रहे हैं कि और कौन सा अधिकार हमको दिया गया है। अब इस, इसमें दिया गया है कि जाति, अगला पॉइंट हम बात कर रहे हैं अनुच्छेद चौदह की बात कर रहे हैं। अनुच्छेद चौदह क्या कहता है? अनुच्छेद चौदह बोलता है कि किसी भी व्यक्ति को जाति, मूल वंश, या जन्म स्थान के आधार पर या लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि जाति के आधार पर, मूल वंश के आधार पर, उसके जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव भारतीय संविधान में नहीं किया गया है। इसमें इसका मतलब ये है कि भेदभाव नहीं किया गया है, इसे मीन्स क्या क्या यहाँ पर कहा गया है? यहाँ पर ये कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति सार्वजनिक स्थानों पर जाने से नहीं रोका जाएगा। अर्थात किसी भी सार्वजनिक होटल पे जा सकता है, रेस्टोरेंट में जा सकता है, सार्वजनिक कुएं से पानी भरने का उसका अधिकार है, या सार्वजनिक जहाँ पर भी जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं वहाँ पर जाएगा तो किसी प्रकार का उसके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। यहाँ पर ये तो कहा गया कि धर्म, मूल वंश, जाति या जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ विशेष रूप से उल्लेखनीय है कि यहाँ पर भारतीय संविधान में एक चीज़ और दे दी गई है। वो क्या दे दिया गया है? वो ये दे दिया गया है कि महिलाओं को, यानी कि अब ये कहा गया ना कि लिंग पे लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, लेकिन महिलाओं की उन्नति के लिए, बालकों की उन्नति के लिए यहाँ पर ये चीज़ों को थोड़ा सा किनारे करके और उनके विकास की ओर ध्यान दिया जाएगा। एक चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या पिछड़ा वर्ग, ऐसे जो लोग हैं, ऐसे जो व्यक्ति हैं जो देश की उन्नति में साथ-साथ आगे नहीं आ पा रहे हैं, ऐसे व्यक्तियों को साथ में लाने के लिए, उनको विकास के समान अवसर देने के लिए, उनको ऊंचा उठाने के लिए यहाँ पर इस, इस संबंध में इसको थोड़ा सा दरकिनार करके और इन लोगों को आगे लाने के लिए आरक्षण दिए जा सकेंगे। इस तरह की बात यहाँ पर कही गई है। इसके अलावा में हम अगले उस अनुच्छेद की बात करते हैं। अगला अनुच्छेद क्या है? अगला अनुच्छेद है अनुच्छेद 16। अनुच्छेद 16 क्या कहता है? अनुच्छेद 16 कहता है कि लोक नियोजन में, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। लोक नियोजन क्या होता है? ये लोक नियोजन मतलब होता है सरकारी नौकरी। अब सरकारी नौकरी मतलब कि कोई भी व्यक्ति सरकारी नौकरी करना चाहता है या किसी भी प्रकार की नौकरी में जाना चाहता है तो उसे समान अवसर प्रदान किए जाएंगे।
समान अवसर प्रदान किए जाएंगे मतलब उसके साथ किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन यहीं पर एक अपवाद फिर से दे दिया इन्होंने। अपवाद में क्या दे दिया? अपवाद में वही वाली बात कि अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग के व्यक्तियों को इसमें आरक्षण दिए जा सकेंगे ताकि उनकी उन्नति की जा सके और विकास उनका हो सके, ताकि वो आगे आ सकें और एक सामान्य विचारधारा के साथ चल सकें, इसलिए उनको उन्नति के समान अवसर भी दिए जाएंगे, इसलिए उनको आरक्षण यहाँ पर दिया गया है। ये अपवाद के स्वरूप है, इसके अलावा और कुछ भी इसमें नहीं है। हम अगले अनुच्छेद की बात करते हैं। अगला अनुच्छेद क्या है? अगला अनुच्छेद है अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता क्या होता है? अस्पृश्यता मतलब होता है छुआछूत। हुआ क्या था कि जब हमारे भारत का संविधान तैयार हो रहा था उस समय बाबा भीमराव अंबेडकर इस संविधान के निर्माण में उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। और जब वो छोटे थे उनके साथ बहुत भेदभाव हुआ है, उनकी जाति समाज के साथ भी बहुत भेदभाव हुआ है, हरिजनों के साथ बहुत भेदभाव हुआ, यहाँ तक कि लोग छूना पसंद नहीं करते थे इस तरह से, और इसीलिए उनको विकास के समान अवसर नहीं दिए जा सके। इसलिए यहाँ पर एक बात ये कही गई कि इसको अस्पृश्यता का अंत किया जाएगा। अस्पृश्यता मतलब अस्पर्शता, यानी कि छुआछूत का जो है अंत किया जा रहा है। कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार से दूसरे व्यक्ति से छुआछूत का भेदभाव नहीं रखेगा। भारत की, भारत सरकार की नज़र में सभी व्यक्ति समान हैं। यदि कोई व्यक्ति छुआछूत जैसी घृणित बातों को सोचता है और ऐसी रूढ़िगत परंपरा को अपनाता है तो उसके, उसको दंडित किया जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर ये बता, बा, बात की गई। अब अगला समानता का जो अधिकार है उसमें दिया गया है उपाधियों का अंत। अच्छा, उपाधियां क्या होती है? पहले क्या होता था कि जो उपाधियां, नई नई उपाधियां दी दे लोग अपने मन से कर लेते थे, और पहले जो है विदेशी लोग जो थे उन्होंने भी नई नई उपाधियां दी, दी रखी थी, तो उन सब का अंत यहाँ पर कर दिया गया। जैसे लोग जमींदार होते थे तो जमींदार बड़े घर के, इस तरह से बहुत सारी बातें इसमें कही गई हैं, लेकिन यहाँ पर सभी उपाधियों का यहाँ पर अंत कर दिया गया। लेकिन कौन-कौन सी उपाधियाँ हैं जो दी जा सकेंगी, उससे संबंधित बताया गया कि सेना से संबंधित और शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित जितनी भी उपाधियां हैं वो दी जा सकेंगी।
ठीक है, इसके अलावा में सभी उपाधियों का यहाँ पर अंत कर दिया गया है। ये क्या है? ये भारत के नागरिकों के लिए है। लेकिन ऐसा भी तो होता है कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं है और वो भारत में आता है। भारत में आने के बाद है तो वो विदेशी, विदेश का रहने वाला है। भारत में आने के बाद यदि कोई विदेश का व्यक्ति, यदि विदेश के द्वारा यानी कि किसी अन्य देश के द्वारा उसको कोई उपाधि दी जाती है तो क्या वो ग्रहण करेगा? इस संबंध में संविधान में कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति जो विदेश में रहता है, जिसको भारत की नागरिकता नहीं है, लेकिन भारत में कामकाज के सिलसिले में आया हुआ है और वो यहाँ का निवासी लगभग लगभग हो चुका है, लेकिन उसने भारत की नागरिकता नहीं ली है, तो ऐसे समय में वो व्यक्ति यदि उपाधियां लेना चाहता है तो वो राष्ट्रपति की अनुमति से ही उपाधियां ग्रहण करेगा, अन्यथा वो उपाधियां ग्रहण नहीं करेगा। इस तरह से यहाँ पर बात बताई गई। कुल मिला के यहाँ पर हमने देखा समानता का अधिकार। इस अधिकार से संबंधित और भी मैं YouTube पर वीडियो बना रहा हूँ। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार का वीडियो है जिसे आप लिंक दिया हुआ है, उसमें आप जा कर के धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला वीडियो इससे इससे संबंधित जितने भी वीडियो होंगे वो आप देख सकेंगे। आगे के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें, मुझे बोलना नहीं आ रहा, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि अगला नोटिफिकेशन जैसे वीडियो बनता है और अपलोड होता है, नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाएगा। धन्यवाद।